हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है वो कंप्लीटली एक स्क्वायर शेप बनाती हुई नजर आ रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह की एक स्क्वायरिश शेप इनकी हथेली की बनती हुई, जो बहुत ही हार्ड वर्किंग टाइप की पर्सनैलिटी को शो करती हैं। और जो फिंगर्स हैं इनकी यहाँ पर मीडियम साइज नजर आ रही हैं। आप देख सकते हैं फिंगर्स का जो साइज है यहाँ पर, आपको थोड़ा क्लोजअप में दिखाना चाहूंगा, मीडियम साइज हैं। और इनकी जो शनि फिंगर है किसी चोट की वजह से यहाँ पर थोड़ी क्षतिग्रस्त हो चुकी है और जिस वजह से थोड़ी शॉर्ट लग रही है, लेकिन नॉर्मली शनि फिंगर की लेंथ भी यहाँ पर काफी अच्छी है क्योंकि फैलेंजेस यहाँ पर काफी स्ट्रांग दिखाई दे रहे हैं। और अगर बाकी की फिंगर्स को देखा जाए तो यहाँ पर आपको नजर आएगा इनकी जो सूर्य फिंगर है और जो इनकी गुरु फिंगर है, इनमें बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। सूर्य फिंगर की लेंथ अच्छी है जो गवर्नमेंट की तरफ से व्यक्ति को लाभ दिलवाती है, और बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट है जिसकी वजह से लीडरशिप क्वालिटीज में थोड़ी सी कमी आ सकती है व्यक्ति के भीतर। ओवरऑल शनि फिंगर की लेंथ अच्छी है जिसकी वजह से आ, काफी हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी। मरकरी फिंगर को देखा जाए तो मरकरी फिंगर की जो लेंथ है यहाँ पर फर्स्ट फैलेंज तक पहुँचती हुई नजर आ रही है। इनके सूर्य फिंगर के थोड़ी लो सेट होती हुई जो शाई नेचर की तरफ इशारा करती है। अदरवाइज इनकी जो मरकरी फिंगर है उसकी लेंथ काफी अच्छी है, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहेंगे लेकिन थोड़ी शाई नेचर रहने के चांसेस हैं। और फिंगर्स के ऊपर कुछ हल्की रेखाएँ हैं सीधी खड़ी जो इनकी फ्रेंडली नेचर को शो करती हैं। अदरवाइज कोई भी आड़ी रेखा मुझे मेजर आड़ी रेखा यहाँ पर इनकी फिंगर्स के ऊपर नजर नहीं आ रही। तो काफी अच्छी फिंगर्स यहाँ पर, थिकनेस काफी अच्छी है। अगर आप देखें यहाँ पर फिंगर्स की थिकनेस जो है काफी अच्छी है, बेस फैलेंजेस से नजर आ रहा है, तो अच्छी एनर्जी और स्टैमिना इनके भीतर रहने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी माउंट्स को। माउंट्स इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन जो है वो बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनके तीनों माउंट्स गुरु, शनि और सूर्य काफी हाई सेट हैं। मरकरी माउंट थोड़ा सा लो सेट यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अदरवाइज माउंट्स पे कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, काफी अच्छे माउंट्स यहाँ पर। और अगर इनके बृहस्पति माउंट को देखा जाए तो थोड़ा सा कमजोर होता हुआ, जिसकी वजह से फैमिली की तरफ से जो सुख है व्यक्ति को कम मिलते हैं। यहाँ पर बृहस्पति की जो वीकनेस है वो काफी क्लियर नजर आ रही है। बृहस्पति माउंट थोड़ा सा दबता हुआ भी दिखाई दे रहा है।
और अगर देखा जाए शनि माउंट को तो काफ़ी स्ट्रांग है, हार्ड वर्किंग नेचर के साथ साथ भाग्य रेखा भी इनकी काफ़ी अच्छी है। आपको दिखाना चाहूँगा ड्रॉ कर कर। भाग्य रेखा यहाँ पर बेस से चलती हुई जो इनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। लाइफ में थोड़े बहुत अप्स एंड डाउन्स तो रह सकते हैं, लेकिन इस तरह की भाग्य रेखा होने की वजह से लाइफ में काफ़ी तरक्की रहेगी। और कुछ इस तरह की भाग्य रेखा जो कंप्लीटली थोड़ी सी ओवरलैपिंग के साथ लेकिन कंप्लीटली शनि माउंट तक पहुँच रही है, डीप कट फेट लाइन है, जिसकी वजह से लाइफ में कंफर्ट्स इनको मिलती रहेंगी। और कुछ आड़ी रेखाएँ यहाँ पर जिनको हम राहु रेखाएँ कहते हैं, भाग्य रेखा को डिस्टर्ब कर रही हैं, जो मैं रेड कलर में ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह की रेखाएँ जो काट रही हैं भाग्य रेखा को, यह प्रॉब्लमेटिक है और लगभग 38 की एज तक इन्हें स्ट्रगल दिलवा सकती हैं। 38 की एज के बाद इनकी जो लाइफ है वो काफ़ी स्मूथ होती हुई और जो भाग्य उदय जिसको हम कह सकते हैं 38 के बाद इनको काफ़ी अच्छे बेनिफिट देता हुआ दिखाई दे रहा है, काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस इनकी लाइफ में रहेगी। आगे आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट, सूर्य माउंट यहाँ पर एवरेज है, सूर्य रेखा काफ़ी लंबी है, थोड़ी रिस्क टेकिंग पर्सनैलिटी भी व्यक्ति की रहती है। सूर्य लाइन कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रांग सूर्य रेखा मुझे यहाँ पर इनके सूर्य माउंट पर नज़र नहीं आ रही। एक हल्की सूर्य रेखा यहाँ पर जो गवर्नमेंट की तरफ से थोड़े बेनिफिट दिलवाएगी और अच्छा सोशल सर्कल इनका ओल्ड एज तक पहुँचते पहुँचते हो जाएगा। तो ओवरऑल यहाँ पर सूर्य की तरफ से बहुत ज़्यादा हाई और स्ट्रॉन्ग रिजल्ट्स हम यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। मरकरी को देखा जाए तो मरकरी माउंट जो लॉजिक और बिजनेस के लिए देखा जाता है, थोड़ा लो सेट है, एवरेज है और एक हल्की मरकरी लाइन यहाँ पर, बहुत स्ट्रॉन्ग मरकरी लाइन यहाँ पर मौजूद नहीं है। बिजनेस एक्यूमेन थोड़ा सा यहाँ पर कम होता हुआ, लेकिन माउंट जो है वो प्रोमिनेंट है, जिस वजह से बिजनेस ये कर सकते हैं और उसमें अच्छा खासा इनकम भी जनरेट कर सकते हैं। ओवरऑल आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके बाकी के माउंट्स इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेट करते हैं हमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो शुक्र माउंट है यहाँ पर एवरेज है, कुछ आड़ी रेखाएँ शुक्र माउंट के ऊपर जिनको हम वरी लाइंस कहते हैं, चिंताएँ रह सकती हैं लाइफ में, कुछ इस तरह की आड़ी रेखाएँ जो आप देख सकते हैं। इसकी वजह से फैमिली की तरफ से या अपने खास लोगों की तरफ से व्यक्ति को चिंताएँ रहती हैं, तो इनको वरी लाइंस कहा जाता है। और यहाँ पर हार्ट लाइन इनकी देखी जाए तो इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट चलती हुई हार्ट लाइन, थोड़ी सी मटीरियलिस्टिक अप्रोच भी इनको देती हुई, प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहेगी, बहुत ज़्यादा इमोशनल यह नहीं रहने वाले लाइफ में। लेकिन जितनी भी रेखाएँ इनकी Life Line को या इनकी फेट लाइन को क्रॉस करने वाली हैं, वो रेखाएँ यहाँ पर नेगेटिव रिजल्ट देती हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर यह जो रेखाएँ हैं यह व्यक्ति को नेगेटिव रिजल्ट देती हैं और इनकी जो Life Line है वो भी यहाँ पर ओवरलैप हो रही है। अगर देखा जाए इनकी Life Line को तो कुछ इस तरह से चलती हुई Life Line अंदर की तरफ चलती हुई पहले, उसके बाद यहाँ से ओवरलैपिंग होकर Life Line नीचे की तरफ निकलती हुई और जिस इसी के अंदर से इनकी फेट लाइन भी आ, आ, निकलती हुई जो सेल्फ मेड पर्सनालिटी को शो करती है। ऐसे व्यक्ति खुद के बलबूते पर आगे बढ़ते हैं, लाइफ में तरक्की कर पाते हैं और इनके हाथ में Life Line और इनकी फेट लाइन दोनों मर्ज होकर आगे बढ़ रही हैं, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी Life Line को अगर हम देखें कंप्लीटली तो कुछ इस तरह से आगे आकर फिश का चिन्ह बनाती हुई, यहाँ पर फिश का चिन्ह बनना व्यक्ति को ट्रैवलिंग देता है। ऐसे व्यक्ति काफी लाइफ में घूमते फिरते हैं और ट्रैवल रहता है, विदेश यात्राओं के चांस भी ऐसे व्यक्ति को काफी मिलते हैं। और जिस तरह से इनकी लाइन बाहर की तरफ निकल रही है, घर से दूर बसने की तरफ भी इशारा करती है, घर से दूर सेटल हो सकते हैं, लंबा समय तक अपने घर से दूर कहीं पर यह रह सकते हैं और वहां से अर्निंग्स जनरेट कर सकते हैं। और उसके अलावा अगर इनकी फेट लाइन को यहाँ पर एनालाइज किया जाए यहाँ से, तो लगभग इस एरिया से फेट लाइन स्ट्रांग हो रही और जो काटने वाली रेखा है जो यहाँ पर आपको, जहाँ पर मैं एरो कर रहा हूँ, यह लगभग 38 की एज में इनकी फेट लाइन को, इनकी Life Line को क्रॉस कर रही है और माइंड लाइन को क्रॉस कर रही है। तो 38 के आसपास की एज में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का इन्हें सामना करना पड़ सकता है, हेल्थ रिलेटेड जो दिक्कतें हैं उनका भी इन्हें सामना करना पड़ सकता है। लेकिन उसके आगे अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रांग इनकी फेट लाइन और काफ़ी अच्छी फेट लाइन जिसको हम कह सकते हैं, तो उसके आगे की एज इनके लिए बहुत अच्छी रहने वाली है। और अगर ओवरऑल एज देखा जाए तो काफ़ी लंबी एज को यह एंजॉय कर पाएंगे, क्योंकि एक लंबी रेखा है इनकी लाइफ की जो यहाँ पर लगभग 80 के आसपास, 85 के आसपास की एज को शो कर रही है। अंदर की तरफ चलने वाली रेखा यहाँ पर मंगल रेखा भी कहलाती है। इस तरह की रेखा होने से व्यक्ति के अंदर करेज रहता है, साहस रहता है, हौसला रहता है और ऐसे व्यक्ति बहुत बहादुर भी होते हैं जिनके हाथ में इस तरह की मंगल रेखा भी मौजूद हो। तो यही मंगल रेखा असिस्टेंट Life Line की तरह भी काम करती है। लाइफ में आने वाली दिक्कतों को, लाइफ में आने वाली परेशानियों से लड़ने का यह हमें साहस देती है। तो यहाँ पर यह काफ़ी स्ट्रांग लाइन है, बेनिफिशियल लाइन है और ऐसी लाइन होने की वजह से व्यक्ति अपनी लाइफ में काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी भी बना लेता है। और अगर देखा जाए इनकी लाइन ऑफ माइंड को तो बहुत अच्छी माइंड की लाइन है इनकी, बहुत ज़्यादा लंबाई में नहीं है। जो यहाँ पर इस साइज की माइंड की line, medium size mind line जिसको हम कह सकते हैं, थोड़ी झुकी हुई, जिसकी वजह से थोड़ी ओवर इमेजिनेशन रह सकती है, लेकिन सीधी माइंड की लाइन होना यहाँ पर अपने आप में एक बहुत ही अच्छा योग है। ऐसे व्यक्ति बेशक स्टडीज में बहुत ज़्यादा आगे तक ना बढ़े, लेकिन शार्प माइंड रहता है और अपने तेज दिमाग की वजह से ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में काफ़ी तरक्की भी कर पाते हैं। अंगूठे को देखा जाए तो थोड़ा सा झुका हुआ आप देख सकते हैं, इस तरह से थोड़ा नीचे की तरफ झुका हुआ अंगूठा यहाँ पर शो करता है फ्लेक्सिबिलिटी। बहुत ज़्यादा रिजिड नेचर नहीं होती ऐसे व्यक्ति की जिनका अंगूठा पीछे की तरफ झुक रहा हो, तो फ्लेक्सिबल होते हैं, अपने हालातों के साथ भी एडजस्ट करना जानते हैं और लाइफ में किस तरह से सभी को खुश रखना है और आगे बढ़ना है, ये सभी गुण ऐसे व्यक्ति के भीतर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं। और ओवरऑल देखा जाए तो माउंट्स जो हैं इनके शुक्र माउंट थोड़ा सा कमज़ोर होता हुआ और गुरु माउंट थोड़ा सा कमज़ोर होता हुआ, ये दोनों माउंट्स जो हमें फैमिली की तरफ से सुख देते हैं, यहाँ पर ये दोनों माउंट कुछ हद तक कमज़ोर हो रहे हैं, तो फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में कमी रहती है। ऐसे व्यक्ति को ज़्यादातर समय घर से दूर रहना पड़ सकता है और दूर किसी और कंट्री में जाकर या हॉस्टल में या किसी न किसी तरह से घर से दूरी बनी रहने के चांसेस रहते हैं। इनका जो मून माउंट है अगर उसको देखा जाए तो मून माउंट यहाँ पर काफ़ी अच्छा है, तो एक स्टेबल माइंडेड पर्सनैलिटी रहेगी और मून माउंट के ऊपर ज़्यादा लाइंस भी नहीं है, बिल्कुल क्लियर है। कुछ हल्की रेखाएं जो यात्राएं इन्हें दे सकती हैं और इस फिश की वजह से फॉरेन ट्रैवल के चांसेस भी इन्हें मिलेंगे और अचानक धन लाभ मिलने के चांसेस भी रहेंगे। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।